अब यहाँ इसको समझना पड़ेगा एकानुक अभिक्रिया वे अभिक्रिया हैं जिसमें अभिक्रिया की गती केवल एक अभिक्रिया की सांधता पर ही निर्बर करती है वह प्रथम कोटी की अभिक्रिया कहलाती है जो एकानुक अभिक्रिया होगी दूसरा, चुंकि अभिक्रिया की दर, rate of reaction केवल एक अनु की सांध्रता पर ही निर्बर करती है, अत यह एक प्रथम कोटी की अभिक्रिया है, first order reaction, अभिक्रिया का वेग, केवल, अलकाइल हैलाइड की सांध्रता पर ही निर्बर करता है, अक्रमन कारी अभिकर्मक की सांध्रता वेग को प्रभावित नहीं करती है, अत वेग समीकरण निमन प्रकार लिखी जा सकती है, वेग समानू पाती अलकिल हैलाइड या वेग इस इकल टू कॉंस्टेंट के इंटू अलकिल हैलाइड की सांध्रता बड़े ब्रैकेट में अपन पढ़ चुके हैं, लून क्लास में सक्रीद अविमानिया सांध्रता कहलाती है, यहां चुकी अभिक्रिया की दर दो अन्वां की सांध्रता पर निर्भर करती है, अतयह एक दितिय कोटी की अभिक्रिया, अभिक्रिया का वेग न केवल अलकिल हैलाइड, की सांध्रता पर निर्भर करता है, अपितो अक्रमन कारी ना भिक्सनेही की सांध्रता पर भी, निर्भर करता है, अथार्त वेग समीकर्ण में अपन कह सकते हैं, वेग इस डारेक्ली प्रपोर्शनल तो, अक्रमन कारी अभिकर्मक ना भिक्सनेही की सांध्रता, या वेग बराबर कॉंस्टेंट के, इन्टु अलकिल हैलाइड की सांध्रता, इन्टु नुक्लिफाइल की सांध्रता, यहां केको वेग नियतांक कहते हैं, SN1 में इस अभिक्रिया की क्रियाविधी में, एक मध्यवर्ती कार्बधनायन या कार्बुकेटायन बनता है, इसमें किसी भी प्रकार का कार्बधनायन नहीं बनता है, यहां कार्बधनायन इलमन में पड़ा है कार्बोकेटायन धनावेशित कार्बन को कहते हैं, मगर चौथा पॉइंट पहले मैं इसमें लिख रहा हूँ, इसमें एक संक्रमन अवस्था, ट्रांजीशन स्टेट बनती है, जिसमें ऐसा प्रतीत होता है कि कार्बन पर्मानू, पेंटावेलेंट, पंच संयोजी, कार्बन पर्मानू, पंच संयोजी, हो गया है। वास्तों में कार्बन की संयोजक्ता तो चारी है, मगर पांच समू उसमें जुड़े वे दिखाई देंगे, दो अर्ध बंदीत अवस्था में होंगे, इसमें किसी भी प्रकार की संक्रमन अवस्था नहीं बनती है। इसकी क्रियाविदी को अभी सम्झाएंगे, तो ये दोनों बातें आपको क्लियर हो जाएगी, अब यहां फिर एक question अतिलग उत्तरात्मक के रूप में बोड में, competition में पूछा हुआ है, पूछा जा सकता है, SN1 और SN2 का अभी किरिया के steps पर क्या फरक पड़ता है, कितने पड़ों में संपन होने वाली अभी किरिया है, और ये याद रखना होगा, ये बिलकुल उल्टा है, SN1 यह अभी किरिया, दो पड़ों में संपन होती है, यानि SN1 जो है, वा तो दो पड़ों में होगी, और जो SN2 है, वह एक पड में संपन होती है, यह अभी किरिया, एक पड में ही संपन होती है, एक स्टीडियो कहमिस्ट्री का चैप्टर आपके कोर्स में है, वहाँ थोड़ा डिटेल में पड़ेंगे, यहां समझना होगा, जब मद्यवर्ती कार्बो केटाइन बनता है, और 11 क्लास में पड़ा है, कार्बो केटाइन में कार्बन SP2 संकरित अवस्था में है, त्रिकुनात्मक सम्तलिय जामिती है, अत नाबिक्स नहीं दोनों ऐसे किसी भी और से आक्रमन कर सकता है, अत बनने वाला उत्पाद रैस्ट्रमिक मिक्सर होगा, यदि क्रिया कारक धुवन गूर्णक अप्टिकली एक्टिव पदार्थ है, तो बनने वाला उत्पाद एक रैस्ट्रमिक मिक्सर होगा, प्रस माइनस या इसमाल डी और इसमाल ल से भी विक्ट करते हैं, डी एल उन्ने वाले एक रैस्ट्रमिक मिस्ट्रण होगा, इसका कारण है कि जब मध्यवर्ति कार्ब धनाएन बनता है, तो धनावेशित कार्बन तिकौन के केंडर में होगा, तो नाविक्स ने ही इस दिशा से भी आक्रमन कर सकता है, और इस दिशा से भी आक्रमन कर सकता है, तो 50% में नुक्लियोफाइल इस दिशा में होगा और 50% में नुक्लियोफाइल इस दिशा में होगा, इसलिए वो रैस्ट्रमिक मिस्ट्रण कहलाता है, यहां यदि क्रिया कारक दुण गोनक है, तो बनने वाला उत्पाद वाल्डन प्रतीपन, वाल्डन इनवर्जन की भांती होगा, अथार्थ विन्यास परिवर्टित हो जाएगा, अगर क्रिया कारक में हैलोजन राइट डारेक्शन में जुड़ावा था, तो उत्पाद में वो नुक्लियो फाइल उसके पीछे की और जुड़ावा होगा, इसे स्टीरियो केमेस्टी में अपन कहते हैं वाल्डन प्रतीपन, डेक्स्ट्रो से लेवो या लेवो से डेक्स्ट्रो में परिवर्टन वह वाल्डन प्रतीपन कहलाता है, समन्यत त्रतीप अलकिल हैलाइट्स वा कुछ जितियक अलकिल हैलाइट्स, S.N.1 क्रियाविधी दर्साते हैं, समन्यत प्राथमिक अलकिल हैलाइट्स, वा कुछ दितियक अलकिल हैलाइट्स, S.N.2 क्रियाविधी दर्साते हैं, बोर्ड में कई बार S.N.1 और S.N.2 में अंतर पूछावा है, कि विबेद कीजिए तो उसमें मुख्य तीन पॉइंट, चार पॉइंट, पांस पॉइंट जैसा क्वेशन हैं, अतिलग उत्तरात्मग है, तो ये दर्वाला बताना जरूरी है, S.N.1 में एक पद में, S.N.1 दो पद में और S.N.2 एक पद में उल्टा है, वन और टू तो और्डर अफ रियक्शन को समझाता है, ये इन दोनों में विबेद हुआ, और अब इनकी क्रियाविधी को समझाने जा रहे हैं, प्लस जलिय एक वस कोह या नोह इस एकल तो चन्सट्रीचोह यहां तरतियक ब्युटाइल क्लोराइड को जब जली या ग्योएच या एनिवएच के साथ में क्रिया कराते हैं तो तरतियक ब्युटिल एलकौहल बनता है इस क्रिया की क्रियाविधी लिखने जा रहे हैं चुकि S&1 दो पदों में होती है इसलिए पहले पद में जो मंद गती से होता है कार्बन हेलोजन की विद्धूत रिंटाओं में अंतर होने के कारण साजीत इलेक्टोन इस तरफ विस्थापित रहेंगे अतर कार्बन क्लोरीन का सिग्मा बंद का विसमान्स विखंडन होगा यह मंद गती से होता है और जो मंद गती से होता है वही वेग निर्धारक पद होता है तो एक कार्ब धनायन बनता है जैसे ही कार्ब धनायन बनेगा जली के ओएंच में के पॉजिटिव और ओएंच नेगेटिव आएन उपस्तित हैं तो यहां ओएंच नेगेटिव एक नाबिक सनेही का कार्य करेगा और वह तेजी से फास्ट इसकी और आकरसित होगा जिसे चोच नेगेटिव और यहां विलियन में के पॉजिटिव पड़ा है और सी एल नेगेटिव बना है वह आपसे मिल करके के सी एल बना देंगे तो अभिक्रिया का वेग जिसे अपन वेग समीकन कहते हैं के वेग बराबर के इंटो एक्टिव मांस ओफ टर्सरी ब्यूटाइल क्लोराइड कहने का मतलब है कि अगर क्योंच की सांड़ता को कम जादा भी करें तो अभिक्रिया का वेग अपरिवर्तित रहेगा मगर अलकेल हैलाइड की सांड़ता में परिवर्तन करने पर वह अभिक्रिया के वेग को भी प्रभावित करता है अत अभिक्रिया का वेग केवल एक अनों की सांड़ता पर ही निर्बर करेगा CH3Cl प्लस एकोस कोंच या नोंच इस इकल टू CNS3OH प्लस KCL सुरू में पढ़ा था कार्बन SP3 संकरित अवस्था में है तो SP3 संकरित अवस्था में सम्चतुस्फल की ये जामीती होगी कार्बन हैलोजन जिस दिशा में है उसके ठीक विपरीत दिशा से OH नेगेटिव इस पर आक्रमन करेगा जो नुक्लियोफाइल है और वह इसके साथ में अर्द बंदित अवस्था में जुड जाएगा इसको अगर देखें तो इसमें पाँच समु जुड़ेवे हैं अपनने का था कार्बन पंच सैयोजी या पेंटावेलेंट हो जाता है जबकि वास्तों में ये दो अर्द बंदित अवस्था में हैं यह ट्राजीशन स्टेट संक्रमन अवस्था कहलाती है अब जैसे जैसे कार्बन हेलोजन बंद का तूटना होगा वैसे वैसे कार्बन ओएच बंद का बनना होगा अथ अभिक्रिया का वेग दोनों की सांधता पर निर्भर करेगा और ओएच जिदर सी एल जुड़ावा था उसके ठीक विपरीत दिसा में होगा यह वाल्डन प्रतीपन कहलाता है यह अलकॉहल का फॉर्मेशन हो गया मेथिल अलकॉहल त्रिविम आकास में जिस दिसा में हैलोजन था उसके ठीक विपरीत दिसा में चुकि यह तो अप्टिकली एक्टिव नहीं अगर यह तीनों समूँ कोई भिन्न भिन्न हो तो यह अप्टिकली एक्टिव होगा तो यह डेक्स्ट्रू अगर है तो यह लेवो हो जाएगा त्रिविम आकास में राइट डारेक्शन में हैलोजन था तो इसमें लेट साइड में ओहश होगा इसे वाल्डन इनवर्जन कहते हैं वाल्डन प्रतीपन कहते हैं अत्व अभिक्रिया का वेग इन दोनों की सान्दता पर निर्बर करेगा यह एक द्वी अनुक अभिक्रिया है स्री श्री स्री ऐल और यह अक्रमन कारी अभिकरमक एक्वस के वाइच है यह इस बात की पुस्टि करती है यह दृतिय कोटी की अभिक्रिया है अभी कोटी की अभिक्रिया आपने पड़ी नहीं है, चौते चैप्टर में है, किसी प्रायोगी के वेग समीकरण में उपस्तित सक्रिय द्रव्यमानों के गातांकों का योग, उसकी अभिक्रिया की कोटी कहलाती है, इसके सक्रिय द्रव्यमान की गात एक है, इसके सक्रिय द् तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो दो आएगा यह धितिय कोटी की अभिक्रिया है इसे केमिकल काइनेटिक्स में अपन पढ़ेंगे और बात में जब स्टीरियो केमेस्टी पढ़ेंगे तो डेक्स्ट्रो और लेवो का जिक्र भी वहां पर समझाएंगे इस क्रियाविदी को ध्यान में रखते वे अब अनेकों रियक्सन्स यहां पर आपकी आएगी जिसमें नाभिक्स नहीं उस पर आक्रमन करता है वहां अलकिल समू की प्रकृती पर निरबर करता है कि वह एसन वन देता है या एसन टू देता है एक बात और जो कॉम्पडिशन के लिए समन में परिवर्तित किया जा सकता है अगर विलायक की उपस्तिती परिवर्तित कर दी जाएं समान्यत दूविय विलायक कार्ब धनाइन के स्थाइत को बढ़ाते हैं अत्र जितना ज्यादा कार्ब धनाइन का इस्थाईत होगा SN1 की क्रयाविदी उतनी ही आसानी से होगी. अपन कहते हैं... methyl chloride ethyl chloride normal prophyl chloride normal butyl chloride secondary butyl chloride and tertiary butyl chloride in halogen के निकलने से तीन डिगरी कार्ब धनायन बनेगा जो सबसे जादा इस्ताई है ये दो डिगरी बनेगा ये एक डिगरी है इसलिए इनकी क्रियाशीलता SN1 के रूप में देखें तो ये आएगी जबकि क्रियाशीलता SN2 के रूप में देखें तो बिलकुल इसकी उल्टी होगी समान अलकिल मुलक और बिन बिन अलकिल हैलाइडर अगर प्रयुक्त करते हैं हैलोजन RF, RCL, RBR और RI ये सबी समान हैं तो इनकी क्रियाशीलता का क्रम चाहिए वो SN1 हो चाहिए वो SN2 हो वह इसी प्रकार का रहेगा समान अलकिल समू होना चाहिए तो वह SN1 वह SN2 दोनों में समान प्रकार का होगा बोर्ड में पूछावा है, competition में कई बार पूछावा है, different alkyl group, same halogen, different halogen, same alkyl, और different alkyl group के साथ में different halogen, जो अपन पहले बता चुके हैं, इस तरीके से इसकी आगे अपन शुरू करेंगे, नाभिक्स ने ही प्रतिस्था अपन अभी क्रिया, ये दोनों क्रियावीडियों को जान में रखिये, that's all.